विडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपसे एक छोटी से रेक्वेस्ट करना चाहूंगा क्योंकि मैं आपके लिए लगतार आफर्स की जानकारी लेकर आता रहता हूँ और आपको ये भी बताता हूँ कि वो प्रवार्ट आपके लिए सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा तो इसके लिए मेरे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें अब आते ही फीचर्स पर तो इसकी प्रस्ट की बात करें तो इसमें आपको मिल रही है अम्ड राइसन 3 3250 यू प्रस्ट जिसके बेस्पीड है 2.6 GHz और बूस्ट पीड अप्तो 3.5 GHz इसमें आपको राम रही है 4 GB की और इसमें इस्टोरीज के लिए एस्टेड ही प्रवाइड है 1 TB की वेर डिस्प्लेई इसमें एंटी ग्लेर टेक्नलोजी पे बेस्ट 14-inch की HD स्क्रीन मिल रही है विध रिजुशन 1366 x 768 pixels और AMD Vega Graphics बाकी चोटी मोटी टिटेल्स तो आपको पर देखनी को मिल जाएगी जिसके link description में दे दी गई है अब आते सीधे point पर कि ये laptop के लिए सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा तो basically अगर आपके requirement office work की है like Microsoft Office, YouTube, browsing, online classes वगरा तो आप इसे ले सकते हो गेम भी इसमें आप अच्छी खासी खेल सकते हो कोई दिक्कत नहीं है बट स्टिल क्योंकि ये gaming laptop नहीं है तो heavy games के लिए मैं इसे recommend नहीं करूंगा because की cooling technology उतनी advanced नहीं और अगर आप ज़्यादा gaming करोगे तो हो सकता है laptop heat हो तो conclusion ये कि basically आप इसे office work वगरा के लिए लेना और student हो तो coding वगरा या online class वगरा के लिए सकते हो कोई दिक्कत नहीं है और कभी कबार आदा एक गंडा game खेल लिया entertainment के purpose से तो कोई दिक्कत नहीं है So I hope कि आपकी doubt clear होगी हो कि ये laptop के लिए सही रहेगा या फिर नहीं रहेगा So if you find कि ये laptop के लिए useful है और आप purchase करना चाहते हो तो आप Amazon से purchase कर सकते हो Link description में दे दी गई है इसके अलब और भी similar depth of laptops के link में description में दे दूँगा जिससे आपको और भी choice मिल सके तो इस वीडियो है बस इतना ही वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like करें कुछ स्वारी को comment करें और लगतर ऐसी वीडियो सेखने के लिए शान को subscribe करें